तो इसे हम लोग कहते हैं प्राइस कॉन्ट्रैक्शन एंड इसे हम लोग कहते हैं प्राइस एक्सपेंशन। और अगर बात करेंगे टेक्निकल टर्म में तो हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें लास्ट वीक एक काफ़ी बेहतरीन breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास KIRLOSKAR BROTHERS का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है वीकली का। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 650 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 1060 के आसपास और अभी जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है अराउंड 1142 के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। एक सिंपल सा रेक्टेंगल पैटर्न याद रखिएगा, आप ट्रेडिंग कर रहे हो, इन्वेस्टिंग कर रहे हो, आपके लॉजिक हमेशा क्लियर होने चाहिए स्टॉक सिलेक्शन को लेके। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से ही छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था। इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन या बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। और ये जो कंसेप्ट है ये आपको हर जगह हेल्प करेगा। आप कहीं भी ट्रेडिंग करते हो, हो सकता है फॉरेक्स में ट्रेडिंग करते हो, क्रिप्टो में ट्रेडिंग करते हो, इंट्राडे करते हो, स्कैल्पिंग करते हो, पोजिशनल करते हो या स्विंग करते हो, वो जो कंसेप्ट है वो हर जगह वैलिड है। अब हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि ये कंपनी कब लिस्ट हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन मई 2010 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 1050 के आसपास, जिसका हमें लास्ट वीक में एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout, also known as ATH का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की।
तो अगर ये स्टॉक 1150 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो देखिए स्टॉप लॉस हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं जहां से प्राइस बार बार एक रिवर्सल दिखाता है। जैसा कि आप यहां पर नोटिस करेंगे प्राइस कई वीक से इस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था बट इसे ब्रेक नहीं कर पाया। तो इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर बायर्स अवेलेबल है और in technical terms you can also say that demand was greater than supply, that's the reason price was not falling. और यही हमारा स्टॉप लॉस होगा जो कि आ रहा है eight eighty five rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है, दैट मीन्स कि अप साइड में इसके पास कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास KIRLOSBROS के हंड्रेड शेयर्स हैं, स्टॉक जो है वो टेन परसेंट का मूव दिखाता है। तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वांटिटी बुक करूँ या टेन क्वांटिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है UNIONBANK का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास, और अभी जो ये ट्रेड कर रहा है अराउंड वन फिफ्टी रुपीज़ के आसपास, तो ऑलमोस्ट आपको थ्री एक्स का रिटर्न देखने को मिला होगा। तो इसलिए मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि इनिशियल breakout फाइंड आउट करने की कोशिश करिए, क्योंकि वहाँ से जो आपको रिटर्न्स देखने को मिलेंगे वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जो 151 का जो लेवल है ये लास्ट टाइम हमें दिसंबर 2017 में देखने को मिला था, that is around seven years ago. And सात साल के बाद ये जो 151 का जो लेवल है ये ब्रेक हो रहा है, तो इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. उतना ही नहीं, आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं और इसे हम लोग कहते हैं राउंड बॉटम पैटर्न, जिसका हमें लास्ट वीक में एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है राउंड बॉटम पैटर्न का breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 165 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है वन फोर्टी रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 172 का, सेकंड टारगेट है 188 का, और जो थर्ड टारगेट हमारे पास आ रहा है वो है 215 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है RALLIS का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे।
लास्ट टाइम हमने इस कप एंड हैंडल पैटर्न के breakout पर डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 250 के आसपास, और अभी जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है अराउंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। अगेन एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of inverted head and shoulder pattern बना रखा था एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है inverted head and shoulder pattern का breakout. एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो पैटर्न होता है ये बुलिश इन नेचर होता है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि स्टॉक जिस डायरेक्शन में breakout देता है उस डायरेक्शन में हमें बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं। Again it is probability not guarantee, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। उतना ही नहीं, आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 300 के अगर ऊपर निकलता है तो अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है two forty five rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट है 315 का, सेकंड टारगेट है 360 का एंड इसके बाद जो स्टॉक है वो अपने ऑल टाइम हाई की तरफ निकल जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है सोलर इंडस्ट्री का, और ये रहा इसका चार्ट जिसको हमने लास्ट वीक भी डिस्कस किया था। मैं आपको बता देता हूँ कहाँ पर हमने डिस्कस किया था। तो हमने समवेयर यहाँ पर डिस्कस किया था इस वाले breakout पर, और नेक्स्ट डे इसने अराउंड 470 प्लस पॉइंट का गेन हमें दिया था सिंगल डे में। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। और आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 2900 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया अराउंड 5700 के आसपास, और अभी जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है अराउंड 8000 रुपीज़ के आसपास। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिले होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन, तो ऊपर वाला जो लाइन है मैं उसमें कोई भी चेंज नहीं कर रहा, मैं सिर्फ और सिर्फ इसमें एक और ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि जो प्राइस है वो बड़े रेंज से छोटे रेंज की तरफ शिफ्ट हुई है एंड इसके बाद हमें एक breakout देखने को मिल रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं प्राइस कॉन्ट्रैक्शन एंड इसे हम लोग कहते हैं प्राइस एक्सपेंशन। और अगर बात करेंगे टेक्निकल टर्म में तो इस पैटर्न को हम लोग कहते हैं पेनेंट पैटर्न एंड इसका हमें एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है पेनेंट पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है।
अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 7850 के अगर ऊपर निकलता है तो हमको अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है six nine two five rupees closing basis पर। ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है। तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया है कि अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुँह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। अब आइए देखते हैं इसका लास्ट स्टॉक और ये है ZENSARTECH का, और ये रहा इसका चार्ट। तो लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 605 के आसपास एंड इसने हाई लगाया था अराउंड 645 का। जो हमारा स्टॉप लॉस होगा वो होगा previous swing low somewhere here, जो कि अभी तक हिट नहीं हुआ है। That means कि इसमें भी आपको एक प्रॉफिट ही देखने को मिला और आप ये भी कह सकते हो कि आप इसमें भी कॉस्ट टू कॉस्ट होंगे। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया है तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन, और यहाँ पर मैं एक सिर्फ और सिर्फ एरिया ड्रॉ कर रहा हूँ और आपको इसी पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता है। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जब प्राइस नीचे से अपसाइड में आती है तो सेम लेवल पर आके एक रेजिस्टेंस फेस करता है और यहाँ से एक down move, same again price same level पर आता है और फिर से हमें एक डाउन मूव यहाँ पर एक breakout देता है। और जैसा कि आपको पता होगा कि जो भी कैंडल breakout देता है हम लोग उसके हाई के ऊपर बाय करते हैं, तो यहाँ पर हमारा ट्रेड कभी एग्जीक्यूट ही नहीं होता। फिर उसके बाद यहाँ पर एक breakout हमें देखने को मिलता है एंड लास्ट वीक में हमें सेम लेवल का रिटेस्ट देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है breakout एंड रीटेस्ट। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया है कि breakout and breakout and retest में जो डिफरेंस है वो है स्टॉप लॉस का। जब आप breakout पर ट्रेड लेते हो तो जो आपका स्टॉप लॉस होता है वो काफ़ी बड़ा होता है as compare to the breakout and retest. तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे जाकर देख सकते हैं, उसमें आपको काफ़ी बेहतरीन नॉलेज देखने को मिलेगा। उतना ही नहीं, आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हो और इसे हम लोग कहते हैं डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस रिटेस्ट को और in other terms you can also say that कि ये जो डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का जो breakout है उसको वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 600 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है five hundred fifteen rupees closing basis पर। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 644 का एंड इसके बाद जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ निकल जाएगा। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.